जय हिंद प्यारे दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh JBT entrance exam 2023 के बारे में। अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा आज का सेशन है वो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इंस्टाग्राम पे और व्हाट्सएप पे बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो कि लगातार क्वेश्चंस पूछ रहे हैं। वैसे तो आपके हर एक क्वेश्चन का जो आंसर है आपको मिल जाता है और आपका जो क्वेश्चन है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन दोस्तों उनमें से मैंने कुछ एक रैंडम क्वेश्चंस को सिलेक्ट करा है जिनका आंसर जानना आप सभी के लिए भी जरूरी है। जैसा कि आप सभी को पता है, जो आपका एग्जाम है वो 10 जून को कंडक्ट करवाया जाएगा। ऐसे में दोस्तों कैंडिडेट्स की तरफ से क्या क्वेश्चन आ रहा है कि इस एक महीने में जो हमारी तैयारी की रणनीति है वो क्या होनी चाहिए। और दोस्तों दूसरा बड़ा क्वेश्चन कौन सा है, जो कैंडिडेट्स है वो क्वेश्चन कर रहे हैं यूट्यूब से पढ़े या सेल्फ स्टडी करें। उसके अलावा दोस्तों सबसे बड़ा क्वेश्चन जो हमारी सेल्फ स्टडी है उसके लिए कितने दिन देना जरूरी है। तो इस वीडियो में हम आपके इन्हीं सारे क्वेश्चंस का आपको आंसर देंगे। तो मुझे उम्मीद है आप इस वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बने रहेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम बात करेंगे जो हमारा एक महीना बचा है उसमें हमारी तैयारी की रणनीति क्या होनी चाहिए। अब देखिए दोस्तों, आप सभी को भी पता है जहां पे जो आपके टोटल मार्क्स है वो हंड्रेड होंगे और जो आपके सब्जेक्ट है वो कितने होंगे, फोर, जिसमें आपकी इंग्लिश शामिल होगी, हिंदी शामिल होगी, जीके शामिल होगी और मैथ्स शामिल होगा। यहाँ पे हर एक जो सब्जेक्ट है वो 25 मार्क्स का पूछा जाएगा। अब देखिए दोस्तों, सारे सब्जेक्ट को जो हमारे 75 मार्क्स है उनको हम एक साइड रखते हैं और जो हमारा जीके का पार्ट है उसको हम एक साइड रखते हैं। ये जो जीके का पार्ट है इसको मैंने एक साइड क्यों रखा है, क्योंकि जो मैक्सिमम कैंडिडेट्स है वो ज़्यादा समय जीके को ही देते हैं, जबकि उन्हें ये चीज़ पता नहीं होती कि जीके में कौन-कौन सी चीज़ें पूछी जाएगी। वो जो 75% जो हमारा ये वाला पार्ट है जिसमें कि हिंदी, इंग्लिश जो हमारा मैथमेटिक्स शामिल है उस, उस पार्ट की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं देते। तो देखिए दोस्तों, आप खुद से क्वेश्चन करिएगा, अगर यहाँ पे जीके सिर्फ 25 मार्क्स की पूछी जाएगी तो आप जो अपनी तैयारी है उसका 60% टाइम जीके को क्यों देते हो। तो दोस्तों यहाँ पे यही चीज़ जरूरी है, हमें इस चीज़ का आइडिया लगाना होता है कि कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और कौन-कौन सी चीज़ें हमने पढ़नी है। अब वो जो चीज़ें हैं उनके लिए दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैंने आपके लिए एक टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट तैयार करा है जो कि मात्र आपको 25 रुपीज़ का मिलेगा। अब ये जो पीडीएफ है वो लगभग 300 से ज़्यादा यहाँ पे परचेज कर ली गई है। जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने 300 से ज़्यादा ये जो पीडीएफ है वो परचेज कर ली है। अगर आप इन 300 में नहीं हो तो आपने ये जो मेरा व्हाट्सएप नंबर है इस पे मैसेज करना है और ये जो पीडीएफ है वो आपने 100% लेनी है। तो दोस्तों अभी हम बात करेंगे ये जो हमारी रणनीति है वो किस तरह से रहेगी। अब देखिए दोस्तों, जैसे कि मैं आपको तैयारी करवा रहा हूं तो उसमें हमने जीके का जो पार्ट है वो 100% कवर करा है। अभी हम तैयारी कर रहे हैं हिंदी की, जो हमारी हिंदी व्याकरण है उसकी तैयारी कर रहे हैं। अब ये जो हमारा हिंदी, इंग्लिश और मैथ्स का पार्ट है ये ऐसे पार्ट है, अगर हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है वो अच्छे से हो जाए, अगर इनके जो ट्रिक्स है वो हमें पता लग जाए, तो इसमें हम 75 में से ज़्यादा नहीं तो 65 जो नंबर्स हैं वो आसानी से ले सकते हैं। तो आपने इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। तो इस एक महीने में आपकी जो रणनीति है वो क्या रहनी चाहिए, आपने जो जीके है उसको अभी साइड में रखना है। जो मेरे सब्सक्राइबर है, जो कि मेरी वीडियो लगातार देखते हैं, उन्होंने तो ये जो जीके का पार्ट है वो बिल्कुल ही अभी साइड में रखना है। ये जो जीके का पार्ट है आपने अभी कब पढ़ना है, जब आपके एग्जाम को 10 दिन रह जाएंगे। ये जो आपका भाग रहेगा, 10 दिन वाला भाग रहेगा, इसमें दोस्तों आपने जो रिवीजन है उसको स्टार्ट करना है और वो जो रिवीजन है उसमें मैं भी आपकी हेल्प करूंगा। तो ये वाला जो पार्ट है कि जो तैयारी है उसकी रणनीति क्या रहनी चाहिए, ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया है। अभी देखिए दोस्तों, यूट्यूब से पढ़े या सेल्फ स्टडी करें, चाहे मैं एक यूट्यूबर हूँ लेकिन दोस्तों फिर भी मैं जो अपनी फर्स्ट प्रेफरेंस है वो सेल्फ स्टडी को ही देता है और मैं आपको भी यही चीज़ बोलूँगा कि आपने जो फर्स्ट प्रेफरेंस है वो सेल्फ स्टडी को ही देनी है। अब देखिए दोस्तों, जो सेल्फ स्टडी है जो मैक्सिमम कैंडिडेट्स है वो क्यों नहीं कर पाते, क्योंकि उन्हें इसी चीज़ का पता नहीं होता कि जो हमारा सिलेबस है वो क्या रहेगा। अगर आपको इस चीज़ का पता लग जाए कि जो आपका सिलेबस है वो क्या रहेगा और उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स आएंगे, तब ये जो आपकी सेल्फ स्टडी है ये सक्सेसफुल हो सकती है। अब देखिए दोस्तों, मेरे जो सब्सक्राइबर है जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनको मैं एक ही चीज़ बोलूँगा, अगर आपने यूट्यूब से पढ़ना है तो आपने जो 50% टाइम है वो अपनी सेल्फ स्टडी को भी देना है। क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर ये जो कॉम्बिनेशन मिल जाए यूट्यूब और सेल्फ स्टडी, तो यहाँ पे जो आपकी अचीवमेंट है वो 100% हो सकती है। अब देखिए दोस्तों, क्वेश्चन ये भी उठ रहा है कि यूट्यूब से किस तरह से पढ़ें। चाहे कोई मेरा सब्सक्राइबर है, ऐसा नहीं है कि आपने आंखें बंद करके मेरे ऊपर ट्रस्ट करना है। मैं यहाँ पे अपने सब्सक्राइबर के साथ सीधी सी बात बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि आपने मेरे ऊपर आंखें बंद करके ट्रस्ट करना है। आपने 2-3 चैनल्स और देखने हैं जिनका जो कंटेंट है आपको सेटिस्फैक्ट्री लग रहा है। आपने सिर्फ मेरे चैनल के साथ ही नहीं जुड़े रहना। ये जो 2-3 हमारे चैनल्स हैं इनके इनके साथ भी आपने जुड़ना है और बाद में आपने इस चीज़ का निचोड़ निकालना है कि ये जो हमारे 3-4 चैनल है इनमें से सबसे अच्छा कौन पढ़ा रहा है, जो हमारी नीड्स है वो कौन सेटिस्फाई कर रहा है, और उसी के बेस पे दोस्तों जो आपने अपनी तैयारी है वो जो आपने यूट्यूब चैनल यहाँ पे चुना होगा उसी के अकॉर्डिंग कंटिन्यू करनी है, उसी चैनल के साथ जुड़ के कंटिन्यू करनी है। तो यहाँ पे सीधी सी बात है, आपने मेरे ऊपर भी आंखें बंद करके भरोसा नहीं करना है, आपने 2-3 यूट्यूब चैनल्स और देखने हैं और आपने फिर तभी डिसाइड करना है कि इनमें से सबसे अच्छा कौन पढ़ा रहा है और हमने कौन से चैनल के साथ कंटिन्यू करना है। उसके अलावा दोस्तों आपने जो अपनी सेल्फ स्टडी है वो भी ज़रूर करनी है। अब तीसरा क्वेश्चन दोस्तों सामने आ रहा है कि यहाँ पे जो रिवीजन है उसको कितना समय देना ज़रूरी है। तो देखिए दोस्तों, अभी आप मज़े से तैयारी करिए, उसके बाद क्या है मैं आपको बता दूं, जो लास्ट के 10 दिन रहेंगे उसमें आपने अच्छे से रिवीजन करनी है। हालांकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो कि ये चीज़ बोलेंगे कि जो हमारे 10 दिन है क्या उसमें रिवीजन हो पाएगी। मेरा सीधा सा आंसर है बिल्कुल हो पाएगी।
अगर आपने जो चीज़ें हैं वो हंड्रेड परसेंट अच्छे से समझी होगी तो आपकी जो तैयारी है वो तो अच्छे से होगी और जो आपकी रिवीजन है वो भी अच्छे से हो पाएगी। अब जो रिवीजन है उसकी वैल्यू क्या है, देखिए दोस्तों, जैसे हम नोट्स बना रहे हैं, ठीक है, हमने नोट्स प्रिपेयर करे हैं, यहाँ पे जो हम चीज़ें हैं वो पूरी तरह से रिवाइज कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों ये जो एग्ज़ाम से 10 दिन पहले की स्टडी है, ये जो हम, हमारे एग्ज़ाम में अचीवमेंट है उसको निर्धारित करते हैं। जो पास और फेल का डिसीजन है वो यही एग्ज़ाम से पहले के 10 दिन लेते हैं। तो आपने ये जो 10 दिन है इसमें आपने वो जो सारी चीज़ें रिवाइज करनी है जिनके कि आपने नोट्स बनाए हैं। अब ऐसा नहीं है आपने जो नोट्स बनाए हैं उनको ऐसे ही छोड़ देना है, आपने साथ साथ में भी पढ़ते रहना है और आपने जो 10 दिन है उसके बाद एक चीज़ निर्धारित करनी है, जितना मेरे पास मटेरियल है मैंने उतना ही पढ़ना है। आपने अपने दिमाग की खिचड़ी नहीं बनानी है, क्योंकि देखिए दोस्तों ऐसे जो कैंडिडेट्स हैं जो कि एग्ज़ाम के समय में कंफ्यूज हो जाते हैं उनका जो एग्ज़ाम है वो क्लियर नहीं होता। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है ये जो वीडियो है वो आपके काम आएगी। मैं दोबारा से एक चीज़ बता दूं, अगर आप भी हिमाचल प्रदेश जीके से रिलेटेड जो हमारे टॉप मोस्ट हंड्रेड क्वेश्चन हैं जो कि बार बार एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, अगर ये पीडीएफ लेना चाहते हो तो ये मात्र आपको ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में मिल सकती है। आपने बस ये जो मेरा व्हाट्सएप नंबर है उस पर मैसेज करना है। अगर आप व्हाट्सएप पे मैसेज नहीं कर सकते तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो और वहाँ पे भी डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो। Thank you. जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।